तो दोस्तों बीएसएनएल अभी नहीं तो कभी नहीं वाली सिचुएशन के अंदर आ चुका है। बीएसएनएल के पास अभी ये बेस्ट मौका है अपनी खोई हुई मार्केट को सालों बाद एक बार फिर से यहाँ पे पूरी तरीके से ग्रैब करने के लिए। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए, जैसा कि आपको पता ही है कि जितनी भी प्राइवेट टेलीकॉम कंपनीज है, भले वो यहाँ पे वोडाफोन है, एयरटेल है या फिर जियो है, इन सभी ने अपनी जो टैरिफ प्लान्स की प्राइसिंग है, रिचार्ज प्लान्स की प्राइसिंग है, वो यहाँ पे 12 से लेके अप्रोक्सीमेटली 25% तक यहाँ पे बढ़ा दी है। ऐसे में बीएसएनएल अकेली टेलीकॉम सेक्टर के अंदर इंडिया के अंदर कंपनी है जिन्होंने अपने जो टैरिफ प्लान्स के अंदर है, प्राइसिंग के अंदर कोई भी चेंज नहीं किया है, अभी तक कोई यहाँ पे टैरिफ हाइक नहीं की है। जैसा कि आपको पता ही है, बीएसएनएल हमारी एक गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी यहाँ पे हो जाती है, टेलीकॉम कंपनी। अभी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं क्यों जो बीएसएनएल है वो मार्केट को दोबारा से ग्रैब कर सकता है और क्या आपको बीएसएनएल के अंदर आपका जो नंबर है वो यहाँ पे पोर्ट करना चाहिए, करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए और कहां कहां पे आपको बीएसएनएल की यहाँ पे रेंज देखने को मिल रही है और किस तरीके से आप बीएसएनएल के अंदर अपना जो नंबर है वो यहाँ पे पोर्ट कर सकते हो या फिर बीएसएनएल की नई सिम यहाँ पे खरीद सकते हो, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले भाई बीएसएनएल के टैरिफ प्लान्स की तरफ एक नजर डालते हैं। आप भी टैरिफ प्लान्स की प्राइसिंग सुनने के बाद बोलोगे वाह भाई क्या वैल्यू फॉर मनी प्राइसिंग है। सबसे पहले बीएसएनएल के हाल फिलहाल में लॉन्च किए गए इस नए प्लान के ऊपर एक नजर डालिए जो कि है टू फोर्टी नाइन रुपीज का ओनली यहाँ पर, और इसके अंदर आपको 45 डेज की वैलिडिटी देखने को मिलने वाली है। टू जीबी पर डे का आपको यहाँ पे फोर जी डेटा इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग देखने को मिलेगी और जो हंड्रेड एसएमएस पर डे देखने को मिलते हैं स्टैंडर्ड वो तो यहाँ पर मिलेंगे ही। तो देख सकते हो काफी वैल्यू फॉर मनी हो जाता है अभी के हिसाब से। अगर आप इस प्राइसिंग में एयरटेल वगैरह को देखते हो तो वो सिर्फ एक जीबी डेटा ही पर डे ऑफर कर रहे हैं और वैलिडिटी भी वह सिर्फ 28 दिन की ऑफर कर रहे हैं। इसके बाद अगला प्लान देखिए भाई, ये भी सुपर वैल्यू फॉर मनी हो जाता है। यहाँ पे है ये सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज का और यहाँ पे वैलिडिटी है भाई पूरे 105 दिन की, और यहाँ पे भी आपको two GB per day data देखने को मिलेगा, फोर जी वाला, अनलिमिटेड कॉलिंग आपको देखने को मिल जाएगी, हंड्रेड एस एम एस वो तो देखने को मिलेगी। इसके बाद एक सौ आठ रुपए का भाई प्लान देखो ये यहाँ पे कितना सस्ता हो जाता है और 28 दिन के अंदर आपको इसके अंदर वैलिडिटी देखने को मिल रही है, वन जीबी पर डे का डेटा देखने को मिल रहा है, अनलिमिटेड कॉलिंग देखने को मिल रही है। इस तरीके से ढेरों प्लान है। एक सौ निन्यानवे रुपए का प्लान है जहां पे आपको 30 दिन की वैलिडिटी देखने को मिल रही है, मतलब पूरे मंथ की वैलिडिटी देखने को मिल रही है, दो GB per day data, unlimited calling देखने को मिल रही है। इसके बाद एक बार इस प्लान के ऊपर नजर डालिए जो कि यहाँ पे तीन सौ पैंसठ दिन की वैलिडिटी के साथ में आता है, मतलब पूरे साल का प्लान यहाँ पे हो जाता है मात्र दो हजार रुपए के अंडर। वन ट्रिपल नाइन इसकी यहाँ पे प्राइसिंग है, दो जीबी पर डे डेटा और अनलिमिटेड कॉलिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। जबकि अगर सेम दो जीबी वाला प्लान अभी के टाइम पे आप बाकी ऑपरेटर्स के अंदर देखते हो तो भाई उनकी प्राइसिंग यहाँ पे पैंतीस सौ, चार हजार ऐसी हो चुकी है प्राइस बढ़ने के बाद से। तो और भी इनके प्लान से आप देख सकते हो सभी यहाँ पर सुपर वैल्यू फॉर मनी हो जाते हैं अभी के हिसाब से। लेकिन अब फाइनली आपका ये क्वेश्चन होगा कि भाई हम पोर्ट करें या फिर बीएसएनएल की नई सिम खरीदें तो क्या हमें रेंज देखने को मिलेगी, क्या हमें पोर्ट करना चाहिए, सिग्नल देखने को मिलेंगे नहीं मिलेंगे। देखिए भाई सबसे पहले आपको कुछ चीज़ों का यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे पहले तो यही होगी भाई आपके एरिया में कवरेज होनी चाहिए, उसको किस तरीके से पता करेंगे तो काफ़ी सारे तरीके हैं। या तो आप भाई अपने आसपास के बाद बीएसएनएल की सिम हो तो उससे पता कर लीजिए, नहीं तो फिर एक वेबसाइट है जहां पे आपका पूरा कवरेज मैप आ जाएगा, उसके अंदर आप अपना सिटी अपना शहर डालोगे पूरा मैप आ जाएगा कि आपके एरिया में जो BSNL की कवरेज है वो या है या फिर वो यहाँ पर नहीं है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है कि भाई ठीक है इनके प्लान सस्ते हैं, लेकिन क्या यहाँ पे आपको अनलिमिटेड डेटा देखने को मिलेगा? नहीं भाई, जो दो G B per day, डेढ़ जी बी, एक जी बी पर डे वाले इनके प्लान्स है फोर जी डेटा के अंदर। लेकिन कुल मिलाकर बात यह है कि अगर आपको अनलिमिटेड फाइव जी डेटा नहीं चाहिए, अगर आप बोलते हो नहीं भाई मेरे डेढ़ जी बी, दो जी बी, एक जी बी पर डे में काम चल जाता है, तो फिर BSNL आपके लिए एक बेटर चॉइस यहाँ पे हो जाती है। यहाँ पे अभी BSNL के पास कोई फाइव जी टेक्नोलॉजी नहीं है, ये एयरटेल और जियो की तरह अभी फाइव जी ऑफर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ फोर जी यहाँ पर ऑफर कर रहे हैं। अब बात निकल कर आती है भाई क्या इनका फोर जी ठीक चलता है, क्या कुछ स्पीड देखने को मिलेगी? तो देखिए एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जो BSNL है अभी उन्होंने हाल फिलहाल में नौ हज़ार से ज़्यादा जो टावर्स हैं, फोर जी कैपेबल टावर्स हैं, वो पूरे देश के अंदर यहाँ पे इंस्टॉल किए हैं, जिसमें से मेजरली जो छः हज़ार इनके नए टावर्स हैं वो यहाँ पे हिमाचल, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, एनसीआर वाला जो एरिया हो गया, इसके अंदर यहाँ पे किए गए हैं। तो अगर आप हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के एरिया में, एनसीआर एरिया वगैरह में, पंजाब में रहते हैं, तो चांस है कि आपके यहाँ पे जो BSNL की कवरेज है वो अच्छी खासी यहाँ पे हो सकती है, तो आप चेक कर लेना। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है कि भाई स्पीड क्या कुछ देखने को मिलेगी, क्या स्पीड हमें कम देखने को मिलेगी BSNL फोर जी के ऊपर? तो नहीं, जो स्टैंडर्ड फोर जी की स्पीड आपको बाकी ऑपरेटर्स पे देखने को मिलती है लगभग वैसे ही देखने को मिलेगी। जैसे कि आप मान लीजिए 20 से 30 एमबीपीएस की स्पीड आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपका जितना भी यूट्यूब चलाने का आपका काम है, वो आपकी वीडियो कॉलिंग है, वॉइस कॉलिंग है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, जैसे आप फाइव जी करते हो वही सब आप यहाँ पे भी कर सकते हो। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आप गेमर वगैरह हो, गेमिंग करते हो, आपको लो पिंग चाहिए, लो लेटेंसी चाहिए, तो उस चीज़ के लिए BSNL नेटवर्क उतना अच्छा नहीं है अगर आप गेमिंग वगैरह खेलते हो, क्योंकि यहाँ पे आपको लेटेंसी एक तो उतनी कम देखने को नहीं मिलेगी। और दूसरी चीज़ निकल के आती है कि यहाँ पे अभी भी जो कैरियर एग्रीगेशन है, मतलब जो फोर जी प्लस होता है उसका सपोर्ट नहीं है, और जो VoLTE होता है, वॉइस ओवर फोर जी होता है, LTE होता है, उसका भी सपोर्ट नहीं है। नॉर्मल फोर जी स्पीड्स आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिलेगी अगर आपके यहाँ सही में टावर है, रेंज इसकी आ रही है तो। अब जो बड़ा सवाल निकल के आता है कि भाई आ, क्या मुझे BSNL में पोर्ट कर लेना चाहिए? तो देखिए भाई सीधी सी बात है, अगर आपके एरिया के अंदर यहाँ पे रेंज है, अगर आपके एरिया अंदर के अंदर सही से सिग्नल BSNL के आ रहे हैं, कवरेज आ रही है, और आप डिफरेंट सिटीज़ में ज़्यादा ट्रैवल नहीं करते हो, अपना एरिया छोड़ के मतलब बाहर ज़्यादा नहीं जाते हो, आपका एक ही जगह का रहने का काम है, तो ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसे हो कोई जो कि मतलब कि भाई बार बार मूव करते रहते हो एक शहर से दूसरे शहर, आपका काम कुछ इस तरीके का है, या फिर सिटी के अंदर ऐसे एरियाज में आप ज़्यादा रहते हो जहाँ पे BSNL की रेंज नहीं है, तो मैं बोलूँगा हाँ फिर अवॉइड कीजिए। सेकेंडरी सिम रख सकते हो, मैं बोलूँगा फिर भी एक बेटर ऑप्शन रहेगा, लेकिन फिर प्राइमरी सिम आपके लिए नहीं है, क्योंकि आप कहीं और जाओगे तो आपको रेंज देखने को नहीं मिलेगी, जैसे कि एयरटेल और अभी के टाइम पे जियो के अंदर हर जगह आपको ऑल ओवर इंडिया रेंज देखने को मिल रही है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे निकल कर आती है कि भाई अब पोर्ट किस तरीके से किया जाए या फिर BSNL की नई सिम किस तरीके से ली जाए।
तो देखिए इसका सिंपल से दो तरीके हैं, या तो आप ऑनलाइन खरीद लीजिए एनसीआर वगैरह के एरिया में, गाजियाबाद वगैरह इस साइड अगर आप रहते हो तो और भी बहुत सारी सर्विस है, डाउन साउथ में भी हैं कुछ वेबसाइट्स जो कि डायरेक्ट आप वहाँ पे रजिस्टर कीजिए तो आपके घर पे डायरेक्ट सिम पहुँचाएंगे, आपकी सिम चालू करेंगे, सब कुछ पोर्ट भी वहाँ से कर सकते हो, सिम डिलीवरी भी आप ले सकते हो। गूगल पे सर्च कर लेना ऑनलाइन bsnl sim डिलीवरी, आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएंगी। या फिर आपके एरिया में जो भी बीएसएनएल का ग्राहक सेवा केंद्र है, मतलब कस्टमर केयर सेंटर है बीएसएनएल का, जो कि हर मेजर सिटी में एक आधा होता ही होता है, तो वहां पे जाके आप डायरेक्ट यहाँ पे पोर्ट भी कर सकते हो और सिम खरीद भी सकते हो और उनसे पूछ भी सकते हो आपके एरिया में कवरेज किस तरीके की है, ये सब। क्योंकि अब रिटेलर छतरी वाले तो बीएसएनएल के ऊपर उस तरीके से मिलते नहीं है जिस तरीके से बाकी आपको देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे एयरटेल और जियो वगैरह के। तो ये पूरी सिचुएशन है अभी के टाइम पे बीएसएनएल के साथ में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। बीएसएनएल के बारे में जो आपके डाउट्स होंगे पोर्टिंग वगैरह के बारे में, नई सिम लेने के बारे में, बीएसएनएल की कवरेज नेटवर्क के बारे में मैंने क्लियर करने की कोशिश की होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नहीं हो पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना। और मैं मिलता हूं हमेशा की तरह से नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय एंड टेक केयर।